What's up everybody, welcome back to another new video. और आज के इस वीडियो में हम लोग वन पीस के एपिसोड नंबर 27 को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को एक लाइक कर दो। तो अभी और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करती है, आज की इस एपिसोड को स्टार्ट करते हैं इस इंट्रो के बाद।
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Episode के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि लूफी के एक अटैक से ही जीफ का जो शिप है उसका जो फिन है वो स्मैश्ड हो जाता है, टुकड़े टुकड़े हो जाता है। तो सब लोग चौंक जाते हैं कि इस बंदे के पास इतना ज़्यादा पावर है, एक ही अटैक से इस फिन को टुकड़े टुकड़े कर दिया है। तो उसके बाद जो डॉन क्रीक होता है वो गिन को ऑर्डर देता है कि जीप को मारने के लिए, लेकिन जो गिन होता है वो जीप को मार नहीं पाता। वो कहता है कि उसने हम लोगों को खाना दिया, हम लोगों को बचाया, मैं नहीं मार सकता। और उसके बाद जो लूफी है वो कहता है कि मैंने बस इस फिन को तोड़ा है। तो सब लोग कहते हैं कि तू क्या करना चाहता है। तो जो सांजी है वो भी कहता है क्या बताना चाहता है। तो लूफी कहता है कि मैं इसको तोड़ दूंगा। सांजी कहता है किसको तोड़ देगा? लूफी कहता है कि मैं इस शिप को ही तोड़ दूंगा। तो सांजी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, लूफी का कॉलर पकड़ लेता है और कहता है कि तेरे को पता है तू क्या बोल रहा है, तू इस शिप को तोड़ देगा, पता है ये क्या है, क्या चीज़ है इस बुड्ढे के लिए। तो लूफी कहता है कि तू पागल है, मैं इस शिप को तोड़ दूंगा। तो डॉन क्रीक को हमला करना ही नहीं पड़ेगा। किसके लिए हमला कर रहा है? वो शिप के लिए हमला कर रहा है। तो अगर मैं शिप को तोड़ दूंगा डॉन क्रीक भी हमला नहीं करेगा, तुम लोग भी बच जाओगे। तो जो सांजी है वो कहता है कि नहीं, मैं एक ही चीज़ करके उसके काइंडनेस को रिपे कर सकता हूँ, लेकिन तू इस शिप को नहीं तोड़ सकता। तो उसके बाद लूफी सांजी के ऊपर गुस्सा होकर कहता है जीफ ने तेरे को इसलिए नहीं बचाया कि तू एक दिन मर के उसके काइंडनेस को रिपे कर सके। जीफ ने अपने पैर को गिव अप कर दिया, अपने जो पायरेट लाइफ है उसको गिव अप कर दिया, वो करके तेरे को बचाया क्योंकि एक दिन तू उसका ड्रीम फुलफिल कर सके, ना कि मर के तू उसका काइंडनेस रिपे कर सके। तो लूफी और सांजी के बीच में ये लेके झगड़ा हो जाता है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो पाल है वो फायर पाल को यूज़ करके लूफी और सांजी के ऊपर एक सरप्राइज अटैक कर देता है। और तभी हम लोग देखते हैं जो गिन है वो अपना गन फेंक के लूफी और सांजी को दोनों तरफ हटा के वो पाल के ऊपर हमला करता है, क्योंकि पाल का जो वीक पॉइंट है वो गिन को पता है, और पाल को एक ही बार में उसको गिरा देता है, उसको बेहोश कर देता है। तो उसके बाद सब लोग चौंक जाते हैं कि गिन ने ऐसा क्यों किया। तो जो डॉन क्रीग है वो गिन को कहता है क्या तू मेरे को बिट्रे कर रहा है, उस बुड्ढे के लिए तू मेरे को बिट्रे कर रहा है। तो गिन कहता है कि मैं नहीं चाहता कि जीप ऐसे मरे, एटलीस्ट ऐसे मरे मिजरेबल तरीकों से मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि मेरे हाथों प्रॉपर तरीकों से मरे। और उसके बाद वो सांजी के पास जाता है और कहता है कि सांजी क्या तुम यहाँ पर चुपचाप ये सब कुछ छोड़ के यहाँ से चले जाओगे? तो सांजी कहता है कभी भी नहीं। तो उसके बाद गिन लूफी को कहता है क्या तुम बिना लड़ाई करके हार मान के यहाँ से चले जाओगे? तो लूफी कहता है कि मैं कभी भी नहीं जाऊँगा। तो गिन कहता है कि तब तो मुझे तुम लोगों को मारना ही पड़ेगा। तो लूफी कहता है कि नहीं, तुम बहुत ज़्यादा वीक हो, तुम मुझे नहीं मार सकते। तो जो गिन के जो फॉलोअर्स है उन लोग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। एक बंदा कहता है पता है हम लोग सबसे पावरफुल पायरेट है ईस्ट ब्लू के, हम लोग क्रीक पायरेट है। तो लूफी कहता है अरे तुम लोग पावरफुल हो क्योंकि तुम लोग बहुत ज़्यादा लोग हो, पॉपुलेशन तुम लोगों का बहुत ज़्यादा है, तुम लोग पाँच हज़ार पायरेट एक साथ घूमते हो तो तुम लोग तो पावरफुल हो गए ही, लेकिन अगर तुम लोगों को इंडिविजुअल गिना जाए तो तुम लोग बहुत ज़्यादा वीक हो। तो उन लोगों को और भी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और लूफी के ऊपर हमला करने के लिए सब लोग चले जाते हैं। और तभी पीछे से डॉन क्रीक आता है और कहता है अगर कोई तुमको गुस्सा दिलाए और बोले कि तुम वीक हो और तुम लोगों को सच में गुस्सा आ जाए, इसका मतलब तुम लोग वीक हो, उसको मान लो। और उसके बाद डॉन क्रीक कहता है कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं सब कुछ संभाल लूँगा। और उसके बाद वो गिन को ऑर्डर देता है कि तुम उस कुक को मार डालो, और वो कहता है जो इडियोट ब्रैट है, मतलब जो लूफी है, उसको मैं संभाल लूँगा। तो उसके बाद डॉन क्रीक लूफी को कहता है मैं तुझको दिखाऊंगा कि ईस्ट ब्लू के सबसे पावरफुल पायरेट का पावर क्या होता है, उसके सामने जो ये तेरा डेविल फ्रूट का पावर है वो कुछ भी नहीं है। तो लूफी कहता है कि तू बहुत ज़्यादा एनोइंग है, अपना मुंह बंद कर ले, मैं बस आऊँगा और आके तेरी गांड तोड़ के चला जाऊँगा, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। और ये सुनने के बाद डॉन क्रीक को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है। दूसरे सीन पे हम लोग देखते हैं कि जो गिन है वो अपना जो औजार है उसको घुमाने लग जाता है और सांजी के ऊपर अटैक कर देता है। और सांजी देखता है कि जो गिन है उसका पावर बहुत ज़्यादा है, उसका स्पीड भी बहुत ज़्यादा है, तो वो काउंटर अटैक करता है, एक किक करता है, लेकिन जो गिन है वो उसके किक को डॉज कर जाता है और सांजी के ऊपर एक पावरफुल ब्लो करता है, लेकिन सांजी भी अपने हाथ के मदद से उसके बार को डॉज कर जाता है। और उसके बाद दोनों ही दोनों के ऊपर काउंटर अटैक करता है, लेकिन दोनों ही डॉज करते हैं। आखिर में गिन एक पावरफुल अटैक करता है कि जिससे सांजी को लेटा देता है और गिन बहुत ही स्टाइल में वहाँ पर बैठ जाता है और कहता है कि तुम मुझे कभी भी नहीं हरा पाओगे। और अभी वो दूसरे हाथ के उस औजार से सांजी के ऊपर अटैक करने वाला होता है, तो सांजी के मुंह में जो सिगरेट होता है उससे दे मारता है गिन के मुंह पे और सांजी वहाँ से बाहर निकल जाता है। तो सांजी के इस टैक्टिक के वजह से गिन का जो वार है वो मिस हो जाता है और सांजी अपने पैर से एक ज़बरदस्त किक करता है उसके सर में और गिन को बहुत ज़्यादा चोट लगता है। ये देख के सब लोग बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं। तो गिन गिरते हुए भी वो एक तगड़ा वार करता है सांजी के सीने में और सांजी भी डाउन हो जाता है, गिन भी डाउन हो जाता है। सब लोग कहते हैं दोनों ही डाउन हो गए क्या? तो उसके नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि जो लूफी है उसको एक ओपनिंग मिलता है, तो वो डॉन क्रीक के ऊपर हमला करने के लिए चला जाता है, लेकिन जो डॉन क्रीक होता है वो लूफी के रास्ते में एक बॉम्ब फेंकता है और उसके बाद लूफी को एक गोली करता है, जिससे कि लूफी बहुत पीछे आ जाता है और लूफी हेड ऑन अटैक नहीं कर पाता डॉन क्रीक से। तो लूफी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और कहता है क्या तुम उससे सच में फ़ाइट करना चाहता है या फिर नहीं? तो डॉन क्रीक कहता है कि मैं फ़ाइट क्यों करूँगा तेरे साथ फ़ाइट, मेरे को ज़रूरत नहीं, मैं बस एक ही चीज़ चाहता हूँ, तेरे को मारना चाहता हूँ, मेरे को ज़रूरत नहीं फ़ाइट करने का, मैं कोई ऑनरेबल फाइटर या फिर वॉरियर नहीं हूँ। तो उसके अगले सीन में हम लोग गिन और सांजी का फाइट देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि गिन ने सांजी को मार मार के उसके सीने के चार पांच हड्डियों को तोड़ दिया है और सांजी को बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। तो गिन कहता है देख मैं तुझे मारना नहीं चाहता, यहाँ से चला जा। और ये कहने के बाद गिन सांजी के ऊपर एक अटैक करता है, लेकिन सांजी उस अटैक से आसानी से बच जाता है और बचने के बाद एक काउंटर किक करता है जो कि बहुत तगड़ी तरीके से गिन के ऊपर लगता है। और सांजी को गुस्सा आ जाता है और कहता है कि तू मेरे को दया दिखा रहा है क्या, तूने पूरी ताकत लगा के अटैक क्यों नहीं किया। और उसके बाद सांजी को भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है क्योंकि उसके सीने के जो तीन चार रिब के हड्डी है वो टूट चुके हैं, उसके अटैक से ही उसको ही दर्द हो रहा है और वो दर्द के मारे नीचे गिर जाता है। और गिन धीरे धीरे ऊपर उठता है, उठने के बाद सांजी को पकड़ लेता है और कहता है कि संजी अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। और वहाँ पर जितने सारे पायरेट अंडरलिंग है सब लोग कहते हैं कि मार डालो मार डालो। तो उसके बाद हम लोग लूफी को देखते हैं, उसको बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है, जो कुक है उन लोगों को बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है, जो डॉन क्रीक है उसे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। लेकिन जो गिन है वो सांजी को मारता नहीं, वो थोड़ी देर ऐसे ही रहता है और उसके बाद गिन रोना स्टार्ट कर देता है और बहुत ही तगड़ी तरीके से रो रहा है। वो कहता है डॉन क्रीक मैं इसको नहीं मार सकता। तो जो डॉन क्रीक है उसको तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, कहता है कि तू मेरे को बिट्रे करेगा, तू उसको नहीं मारेगा। तो जो गिन है वो कहता है कि मैं इसको मार ही नहीं सकता, जब मेरे पास खाना नहीं था, मैं मरने वाला था, तब उसने मेरे को फ्री खाना दिया, सब लोग उसको गाली दे रहे थे, उसके बाद भी उसने मुझे खाना दिया, मैं इस बंदे को नहीं मार सकता, मेरे साथ किसी ने इतना काइंडनेस नहीं दिखाया, पता नहीं ये मेरे लिए पहली बार है, मैं तुमको बिट्रे भी नहीं करना चाहता, लेकिन मैं इस आदमी को नहीं मार पाऊंगा, कुछ भी कर लो मैं इस आदमी को नहीं मार पाऊंगा। और ये वाला सीन भी पर कट हो जाता है। तो उसके नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि सब लोग चुप हो जाते हैं, यहाँ पर कोई फाइट हो रहा है किसी को पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि जो समुंदर का लहर का आवाज़ है वही आ रहा है और बाकी के सारे के सारे लोग चुप है, pirate, cook, Don Krieg, Luffy, Sanji सब लोग चुप है गिन का ये बात सुनने के बाद। और उसके बाद गिन रोते रोते कहता है डॉन क्रीक क्या तुम एक काम कर सकते हो, क्या तुम इस रेस्टोरेंट को छोड़ सकते हो एक बार के लिए? तो डॉन क्रीक को हद से ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है पहली बात तो तूने मेरे को बिट्रे किया, दूसरी बात तू मेरे को लेक्चर दे रहा है कि मैं क्या करूँ ना करूँ, मैं तुझसे सुन के करूँ। और then जो डॉन क्रीक है वो उसका एक खतरनाक वेपन निकाल लेता है और सब लोग देख के डर जाते हैं और कहते हैं कि ये तो एम एच फाइव है, ये बहुत ही एक खतरनाक पॉइजन गैस वेपन है और अगर वो यहाँ पर इस वेपन को यूज़ करेगा तो यहाँ पर जितने सारे लोग हैं सब लोग मर जाएंगे। तो डॉन क्रीक के जो पायरेट है वो सारे के सारे लोग अपना अपना गैस मास्क बाहर निकाल के लगा लेते हैं। तो जो लूफी है वो कहता है कि तुम ये नहीं कर सकते, ये बैटल है, ये पायरेट का बैटल है, ये ऑनर का बैटल है। तो जो डॉन क्रीक है वो कहता है कि बैटल में ऑनर जैसा कुछ भी नहीं होता, जो आखिर में जिंदा रहता है वही विजेता होता है। तो लूफी कहता है कि मैं तुमको गैस मास्क जो है, जो गैस बॉम्ब है उसको मैं फायर करने नहीं दूंगा। और लूफी चला जाता है उसको रोकने के लिए, लेकिन डॉन क्रीक उसको फायर करके वापस भेज देता है। तो जो गिन है वो भी अपना गैस मास्क निकाल के अपने मुंह में लगाने ही वाला होता है। जो डॉन क्रीक है वो कहता है कि उस मास्क को फेंक दे, तो अपने मुंह में उस मास्क को मत लगा, तू हम में से एक नहीं है, तूने मेरे को बिट्रे किया है तो उस कुक के साथ तू भी मर जा। तो जो गिन है उसको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और उसका जो गैस मास्क है वो उसे फेंक देता है। तो जो सांजी है वो कहता है कि तू उसके बात को मत सुन, वो तेरे को मारना चाहता है। तो जो गिन है वो कहता है कि मैं डिज़र्व करता हूँ, मैंने उसके बात को नहीं सुना, मैंने उसको बिट्रे किया, तो मैं मरना डिज़र्व करता हूँ। तो जो डॉन क्रीक है वो उन लोगों के ऊपर जो पॉइजन एम एच फाइव है, जो पॉइजन मिसाइल है उसे फायर कर देता है।
और जो लूफी है वो उसके अंडरलिंग के पास जो गैस मास्क होता है दोनों का गैस मास्क चुरा लेता है और वो सांजी और गिन को दे देता है और कहता है लूफी अभी मैं अपना मास्क लूँगा। और जब लूफी अपना मास्क लेने के लिए जा रहा होता है बाकी के जो पायरेट्स है सब लोग भाग गए होते हैं और जो डॉन क्रिक का एम एच फाइव है वो वहाँ पर ब्लास्ट हो जाता है। और इसी पॉइंट पे ये वाला एपिसोड भी खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं एक और नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।